Radhey Radhe Krishna Krishna Krishna, जय लड्डू गोपाल की, जय बाल गोपाल की। आप सभी भक्तों का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मां भगवती की नौ दिन की साधना। शैलपुत्री पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री रूप में उत्पन्न होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। नवरात्र पूजन में पहले दिन इनकी पूजा की जाती है, उपासना की जाती है। पहले दिन की उपासना में योगी अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थिर करते हैं। यहीं से उनकी योग साधना की शुरुआत हो जाती है। ब्रह्मचारिणी दूसरे दिन में ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। साधक इस दिन मन को माँ के चरणों में लगाते हैं। ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारणिक यानी आचरण करने वाली। इस प्रकार ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ तप का आचरण करने वाली। इस दिन साधक का मन स्वाधिष्ठान चक्र में स्थिर होता है। इस चक्र में अवस्थी मन वाला योगी कृपा और भक्ति प्राप्त करता है। माँ दुर्गा की तीसरी शक्ति का नाम चंद्रघंटा है। इस दिन इन्हीं के विग्रह का पूजन किया जाता है। साधक का मन मणिपुर चक्र में प्रविष्ट होता है। माँ चंद्रघंटा की कृपा से उसे अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं, दिव्य सुगंधियों का अनुभव होता है और विविध प्रकार की ध्वनियों सुनाई देती हैं, ध्वनियाँ सुनाई देती हैं। इनकी उपासना से साधक के समस्त पाप और बाधाएं नष्ट हो जाती हैं। कुष्मांडा चौथे दिन कुष्मांडा देवी की उपासना की जाती है। साधक का मन अदाहत चक्र में स्थित होता है। माँ साधना में रत साधकों को तेज प्रदान करती है। स्कंद माता नवरात्रि नवरात्रि का पांचवा दिन स्कंद माता का माता की उपासना की जाती है। मोक्ष के द्वारा खुलने वाली माता परम सुखदायिनी है। माँ अपने भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ति करती हैं और साधक के हृदय को परम शांति प्रदान करती हैं। माँ कात्यायनी माँ दुर्गा के छठे स्वरूप का नाम कात्यायनी है। उस दिन साधक का मन आज्ञा चक्र में स्थित होता है। योग साधना में इस आज्ञा चक्र का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। माँ कात्यायनी साधक को दिव्य शक्तियों से परिपूर्ण करती हैं। माँ काली रात्रि माँ दुर्गा की सातवीं शक्ति काली रात्रि है। दुर्गा पूजा के सातवें दिन माँ काली रात्रि की उपासना का विधान है। इस दिन साधक का मन सहस्रार चक्र में स्थित होता है और उसके लिए ब्रह्मांड की समस्त सिद्धियों का द्वार खुलने के लगता है। माँ गौरी माँ दुर्गा की आठवीं शक्ति का नाम महागौरी है। आठवें दिन महागौरी की उपासना का विधान है। इस दिन ओमोद और पुण्य फलदायिनी इनकी उपासना से भक्तों के सभी पाप धुल जाते हैं और पूर्व सचिव पाप भी नष्ट हो जाते हैं। सिद्धिदात्री माँ दुर्गा की नवी शक्ति का नाम सिद्धिदात्री है।
माँ सिद्धिदात्री सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली है। नवरात्र पूजन के पूजन के नवे दिन इनकी उपासना की जाती है। इस दिन शास्त्रीय विधि विधान और पूर्ण निष्ठान से साथ साधना करने से साधकों की सभी सिद्धियों की प्राप्ति होती है। इस तरह से हमें माँ भगवती के नौ दिनों की साधना करनी चाहिए, नौ स्वरूपों की साधना करनी चाहिए। माँ भगवती की हमें इस नवरात्रि में भक्तिपूर्वक पूजा पाठ, उपासना, हवन, अनुष्ठान ही संकट से बचा, संकट से रक्षा करता है। माँ भगवती हमें हर दुख, हर संकट से बचाती है। माँ भगवती का हमें मन ध्यान लगाकर साधना करनी चाहिए। इस, इसी तरह हम माँ भगवती की साधना करें। माँ भगवती अपना आशीर्वाद हमेशा हमारे ऊपर बनाए रखेगी। जय राधे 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 कृष्णा कृष्णा कृष्णा, जय लड्डू गोपाल की, जय बाल गोपाल की, जय माँ भगवती की।